वीगनवाद बनाम शाकाहार। दर्शन है या छलावा, आज हम इस पॉडकास्ट में इसकी पड़ताल करते हैं। तेजी से उभरते विचार के रूप में वीगन विचार इन दिनों बढ़ रहा है। यह एक आयातित विचार है। इस विचार का भारत के सामाजिक सांस्कृतिक परिदृश्य में कोई स्थान नहीं है। अधिकांश लोग वीगन शब्द से परिचित हैं, लेकिन अधिसंख्यक जनसंख्या इस शब्द का अर्थ नहीं जानते। यूं तो इस शब्द का प्रयोग 1944 से हो रहा है, परंतु इस शब्द को प्रसिद्धि 2010 के आसपास मिली है। Veganism यानी वीगनवाद सीधे तौर पर अपने आहार एवं जीवन शैली में परिवर्तन से जुड़ा है। वीगनवाद की अवधारणा के आधार में पर्यावरण की चिंता, नैतिकता एवं स्वास्थ्य संबंधी कारणों को रखा गया है। भारत में अभी वीगनवाद केवल कुछ ही लोगों ने आहार शैली में बदलाव के साथ स्वीकार किया है। उनके जीवन शैली में प्रयुक्त होने वाले साधन जैसे चमड़ा इत्यादि का प्रयोग यथावत होता है। कई वीगनवादी मांसाहार भी करते हैं। वीगनवादी आहार और जीवन शैली में ऐसे किसी वस्तु अथवा खाद्य सामग्री का प्रयोग नहीं करेंगे जो किसी पशु से संबंधित है। पर्यावरण केंद्रित वीगनवादी इस विचार के पक्षधर हैं कि हम पशुओं के जीवनाधिकारों पर अतिक्रमण करते हैं तथा इकोसिस्टम पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं। वीगनवाद को फिलासफी के रूप में अंगीकार करने वाले समर्थक इसे मानवीय चेतना एवं बौद्धिकता से जोड़ते हैं। यह भी कहा गया है कि एथनिक तौर पर वीगनवादी परंपराओं को मानने वाले लोग अपेक्षाकृत अधिक संवेदनशील, समझदार एवं बौद्धिक स्तर पर समृद्ध होते हैं, जबकि शाकाहारी एवं मांसाहारी लोग अधिक उत्तेजनापूर्ण जीवन जीते हैं। कुछ लोगों ने अपने रिसर्च में यह पाया कि संपूर्ण शाकाहार पर आधारित जीवन शैली में घी, दूध, पनीर, शहद आदि के सेवन कोलेस्ट्रॉल बढ़ने, हृदय रोग, स्नायु तंत्र संबंधी रोगों की संभावना अधिक रहती है, जबकि वीगन जीवन शैली से बीमारियों की प्रत्याशा में कमी होती है। इस विचार से वीगनवाद के लिए वैज्ञानिक आधार प्राप्त करने की कोशिश है। दार्शनिक, पर्यावरणीय एवं स्वस्थ रहने के लिए वैज्ञानिक आधारों के बावजूद केवल आहार में परिवर्तन कर लेना वीगनवाद एक कवायद मात्र प्रतीत होती है। भारत में कथित तौर पर वीगनवाद के समर्थक केवल दूध से बने आहार को त्याग रहे हैं, जबकि दूसरे पक्षियों, पशु मांस के सेवन से उनको परहेज नहीं है।
भारत में तो वीगनवाद केवल एक शब्द की तरह है जो फैशन के तौर पर अपनाया जा रहा है। वीगन समर्थक लोगों का आहार क्या होता है? मित्रों, भोजन जो शाकाहार के अलावा अंडे, दूध या उसके उत्पाद, शहद, जानवर के चमड़े से बनने वाला भोजन या वस्तुओं का प्रयोग, ऊन, कॉस्मेटिक्स, जानवर की चर्बी से बने साबुन आदि का प्रयोग नहीं करते हैं। भारतीय संदर्भ में देखा जाए तो यह वीगनवाद डेयरी उत्पादन के उपभोग को प्रभावित करने का प्रयास है। भारत में डेयरी उत्पादन 300 मिलियन टन है। डेयरी उत्पाद भारतीय जीवन शैली का प्रमुख हिस्सा है। डेयरी उत्पादन आर्थिक गतिविधि का प्रमुख हिस्सा है। डेयरी उत्पादन के उपभोग से पशुओं के अधिकारों पर अतिक्रमण कहीं से भी प्रतीत नहीं होता। वीगनवाद परिवर्तनशील उपभोक्तावादी समाज के लिए एक ऐसा सिद्धांत है जिसे व्यवहारिक रूप से सार्वभौमिक स्वीकृति मिलना कठिन है। भारत देश में जहां संस्कृति एवं सामाजिक व्यवस्था, भाषा सहित कई मुद्दों पर विविधताएं हैं, अतः इसे व्यावहारिक रूप से केवल व्यक्तिगत अनुष्ठान तो हो सकता है, परंतु सार्वजनिक रूप से इसे स्वीकारोक्ति मिलने में संदेह है।